हेलो गाइस एंड भैंसेस, मैं Suraj Kumar एंड आज तमिल की सबसे बड़ी फिल्म का ट्रेलर आया जिसका नाम है Ponniyin Selvan पार्ट वन। अब इसका बजट 500 करोड़ है एंड इसके डायरेक्टर वही हमारे mani ratnam. एंड आप लोगों को मालूम है कि he was the first pan India director जिनकी रोजा एंड बॉम्बे कयामत मचाई थी इंडियन सिनेमा पे। एंड दूसरी बात यार, उनके डायरेक्शन से हर कोई वाकिफ ही है कि क्या रहती है उनकी फिल्म एंड क्या नहीं रहती है फिल्म। ये लोग ने इतने बड़ी फिल्म का ट्रेलर रात को डाला, शायद ये लोग कल मैच देखते रहेंगे, लेकिन जिस हिसाब का मैच चल रहा था इनको गुस्सा आ गया, बोले कि इसकी माँ का रात को ही ट्रेलर फेंको, हमको कोई लेना देना नहीं, डाल दो, ऐसा हो गया। बट इतने बड़े ट्रेलर का ऐसा मीनिंग दे रहे कि ये लोग रात को डाल रहे, तो वो थोड़ा मेरे को अजीब लगा क्योंकि सब सो गए थे। अब सुबह जागा एंड ट्रेलर देखा तो मैं यही सोच रहा था कि आप सोचो, this is the film with a budget of 500 crore. And दूसरी बात, जब भी आप हिस्टोरिक पीरियड फिल्म देखते हैं वगैरह वगैरह, तो आपके दिमाग में तो वो छप गया है कि यार सारे चीज़ों का फॉर्मेट ऐसे ही शुरू होता है एंड सारे ग्लिम्स कुछ ऐसे ही लगते हैं। अगर इन सारे चीज़ों में कुछ नया लगता है, कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी लगता है, तो वो हमारे दिमाग, बुद्धि, दिल को भाता है। अब इस ट्रेलर को देख लो, कहीं ना कहीं आप किसी ना किसी चीज़ से रिलेट करोगे, क्योंकि इस ट्रेलर में सिर्फ कैरेक्टर इंट्रोड्यूस हो रहा है, कुछ विजुअल्स देखने मिल रहे हैं एंड बाकी सारे वीएफएक्स विजुअल्स वगैरह जो है वो नॉर्मल है, मतलब बेसिक है, कुछ भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं, ना कुछ भी ऐसा डायलॉग्स जो आपको एकदम हार्ड किक करे, ऐसा कुछ भी नहीं, ओके ओके था। अब जब पूरा ट्रेलर मैंने देख लिया तो पूरे ट्रेलर को मैं एक ही लाइन में रिव्यू करूंगा कि it's an okay okay trailer. अब विक्रम का कैरेक्टर, कार्तिक का कैरेक्टर, त्रिशा कृष्णन, Aishwarya Rai Bachchan, इन सारे लोगों का कैरेक्टर हमें इंट्रोड्यूस होते हुए नजर आता है। बट वो जो अंदरूनी बात होनी चाहिए थी ना, जो आपके 500 करोड़ के बजट की फिल्म में छलके, वो कहीं पे भी इतना खास छलकता हुआ नजर नहीं आता है। हालांकि ट्रेलर कोई भी एंगल से बेकार, बुरा, एवरेज भी नहीं है, बट ठीक है, इतना भी एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है। अब आप ही सोचो ना, जब इतनी बड़ी फिल्म रहती है तो एक हाइप मिलनी चाहिए, एक एक्सपेक्टेशन जो बढ़नी चाहिए, वो तो यार कयामत होनी चाहिए ना, तो वो कहीं ना कहीं ओके सा लगता है। बट एक चीज मैं जरूर बोलूंगा, पूरा ट्रेलर नीम का पत्ता लगता है, लेकिन एंड में देखो तुलसी का पत्ता नजर आता है, वो है Aishwarya Rai. Look at the beauty at such age. अरे यार उनको देख लो, वो लग रहे साक्षात ऑडी, एंड मैं देखो घुटने पे फोड़ी, यार मजाक नहीं कर रहा, she is looking such beautiful. And Mani Ratnam's magic is यार, जब भी वो ऐश्वर्या राय को प्रेजेंट किए, वो ऐसे ही कुछ प्रेजेंट किया एंड एकदम ब्यूटीफुल प्रेजेंट किया। आप नोटिस करो उनकी फिल्में। एंड दूसरी बात यहाँ पर देख लो यार, क्या देख लो यार, आप देखते रह जाओगे। वो छोटा सा ग्लिम्स थोड़ा सा गूजबम्स देता है जिस हिसाब से ऐश्वर्या राय देखती है वो, अरे यार इट्स अमेजिंग. यार मैं ये सोचता हूँ कि अभिषेक बच्चन फिल्म में सक्सेस हुए हो या ना हुए हो, लेकिन ऐश्वर्या को पा के जरूर सक्सेस हो गए यार। अब ये सुनने के बाद सलमान भाई crying in the corner of the Versova rocks. And लेकिन ट्रेलर में ऐश्वर्या राय चार चांद लगाने का पूरा काम करती है, बाकी के कैरेक्टर्स भी काम करते हैं, लेकिन इतना स्ट्रांग नहीं नजर आता है कुछ भी। हालांकि यार आपने देखा ही रहेगा विक्रम साहब की अभी जो कोबरा आई थी वो तो ऑडियंस को डस गई, एंड एक महीने बाद वापस से उनकी फिल्म आ रही है Ponniyin Selvan, तो यहाँ पर उनका मैजिक अगर जोरदार क्रिएट हुआ, हालांकि ये पैन इंडिया फिल्म है, तो यार कयामत मचाएगी। अब आप लोगों को मैं बता दूं, ये क्लैश हो रहा है हमारे और विक्रम वेधा जो कि तमिल फिल्म का ही रीमेक है, तो उससे क्लैश हो रहा है। बट आप लोग को याद रहेगा जब ऋतिक रोशन की वॉर आई थी तो उसके साथ एक और फिल्म आई थी तेलुगु जो कि पैन इंडिया में आई थी, सैरा नरसिम्हा रेड्डी। आप नोटिस करो वो फिल्म हिंदी में तो पिट गई थी एंड वॉर यहाँ पे कयामत मचा लिया था, एंड वॉर वहाँ पर भी थोड़ा कुछ कयामत नहीं मचाई, लेकिन वहाँ पर सैरा नरसिम्हा रेड्डी बाजी मार लिया था। But at the end hype matter करता है। अगर आप उस लेवल का हाइप लाते अपने ट्रेलर टीजर से तो हिंदी में जाहिर सी बातें चलती थी, क्योंकि यार जिस हिसाब से इसकी डबिंग लग रही है, सारी चीज़ें परफेक्ट लग रही है। एंड अगर वो हाइप वाली बात बनती, वो एक्स्ट्रॉर्डिनरी वाली बात बनती, तो हिंदी में टक्कर देने वाला काम विक्रम वेधा को जरूर करती थी। लेकिन जिस हिसाब का ट्रेलर मुझे देखने मिला, विक्रम वेधा तो यहाँ पर बाजी मारे गई। बट मैं दुआ करता हूँ कि यार ये भी फिल्म यहाँ पर चल गई तो भाई मजा आ जाएगा। अब देखो ट्रेलर में बाकी चीज़ों की बात करें तो एकदम ठंडा ठंडा सा लगता है। वो शिप वाले सीन को देख के तो मेरे को पूरा मरक्कर याद आ गया। हालांकि मरक्कर भी मलयालम की एक्सपेंसिव फिल्म थी जिसका बजट सौ करोड़ था एंड वो भी वो शिप जो था ना डूब गया था, तो वैसे ही चीज़ हो गया था। लेकिन यार देखो यही बात होती है यार, आप पैसे डालना कोई बड़ी बात नहीं यार, पैसे का इस्तेमाल करना एंड सही लगे लोगों को वो भी बहुत बड़ी बात होती है। तो यहाँ पर वो कम छलकता है। एंड दूसरी बात ऐसा है कि इसके विजुअल्स जो है काफ़ी बेसिक है, नॉर्मल है, मतलब कुछ भी बोल रहा हूँ ना एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं लगते। या फिर ये भी बात हो सकती है कि अभी इसमें हमें कुछ खास देखने मिले ही नहीं हो जो कि देखने मिलेगा फिल्म के अंदर, तो अगर वैसा रहे तो फिर वो सरप्राइज हो जाएगा। So overall for me the trailer is okay and आप लोग को कैसा लगता है वो कमेंट करके बताइए। एंड वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। एंड कल भी स्पेशल वीडियो आएगा, परसों भी स्पेशल वीडियो आएगा, उसके लिए तो जरूर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till good bye, take care, God bless all, bye.